गुड मॉर्निंग स्टूडेंट मैं पटेल नीलम karnavati vidhyavihar में आप सभी का स्वागत करती हूँ। कक्षा नौ, जिसमें आज का हमारा विषय है सामाजिक विज्ञान। पाठ एक, भारत में ब्रिटिश सत्ता का उदय, जिसमें आज का हमारा टॉपिक है प्लासी का युद्ध। इसके बारे में हम लोग कक्षा आठ में थोड़ी बहुत जानकारी प्राप्त कर ली है। प्लासी का युद्ध बंगाल में सिराज उद दौला का शासन था। उसके उतावले स्वभाव के कारण राज्य में उसके कई विरोधी थे। उसका स्वभाव कैसा था? उतावलेपन का था, मतलब उसको कोई भी निर्णय लेने में बहुत जल्दी होती थी, इसलिए उसके अन्य राज्य में कई विरोधी थे अथवा तो दुश्मन थे। उस समय उस समय में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के नवाब की स्वीकृति लिए बिना ही कोलकाता की रक्षा के बहाने व्यापारी कोठी के चारों ओर से किलाबंदी कर दी थी। उसने क्या किया? किसी भी राजा की या फिर नवाब की मंजूरी लिए बिना ही उसने चारों ओर किलेबंदी कर दी, परंतु नवाब सिराज उद दौला ने किलाबंदी तोड़ दी। यह समाचार मद-, मद्रास पहुंचने पर कोलकाता की कोठी की सहायता करने के लिए रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में कंपनी एक छोटा सैन्य दल बंगाल आया। एक छोटी सी सेना बंगाल आई। ईस्ट इंडिया कंपनी का सैन्य शक्तिशाली होने पर भी नवाब की सेना को पराजित करना सरल न लगने पर रॉबर्ट क्लाइव ने दंगाबाजी का सहारा लिया। नवाब को पराजित करने के लिए षड्यंत्र की रचना की गई, जिसमें सेनापति मीरजाफर, सेठ अमीचंद को षड्यंत्र में शामिल किया गया और कंपनी को नवाब द्वारा सताए जाने का बहाना बनाकर प्लासी नामक गांव के पास के मैदान में युद्ध घोषित किया।
पूर्व योजना के अनुसार मीरजाफर युद्ध में असफल रहा, जिन्होंने योजना बनाई थी, वह योजना क्या हो गई? असफल हो गई। सिराज उद तौला हार गया। क्लाइव के षड्यंत्र से प्लासी का युद्ध मात्र आधे ही दिन में पूरा हो गया। वो मात्र क्या हुआ? सिर्फ़ आधे दिन ही चला। इस युद्ध में ईस्ट इंडिया कंपनी को 24 परगना की जंजीर मिली या फिर जागीर मिली। मीरजाफर को बंगाल का नवाब बना दिया गया। इस तरह से ईस्वी सन सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी के युद्ध द्वारा भारत में कंपनी की सत्ता की नींव पड़ी, यानी कि कंपनी की स्थापना हुई। अब हम देखेंगे बक्सर का युद्ध। अंग्रेज़ों ने मीरजाफर को बंगाल का नवाब बनाकर उसके पास से अलग अलग बहाने बनाकर विपुल धन प्राप्त किया और अधिक अधिकार प्राप्त करने की लालच में ईस्ट इंडिया कंपनी से मीरजाफर को हटाकर मीर कासिम को बंगाल का नवाब बनाया। कंपनी के लिए मीर कासिम तो मीरजाफर से भी अधिक महत्वाकांक्षी साबित हुआ। अतः कंपनी को मीर कासिम से डर लगा, इसलिए मीर कासिम को हटाकर पुनः मीरजाफर को नवाब बनाया गया। मीर कासिम अवध के नवाब की शरण में गया। उस समय अवध में मुगल बादशाह शाह आलम आया हुआ था। इसलिए तीनों ने संयुक्त रूप से कंपनी का सामना करने का निर्णय करके कंपनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा की। बक्सर में उस संयुक्त सेना के विरुद्ध 22 अक्टूबर 1764 को ईस्ट इंडिया कंपनी ने युद्ध किया, जिसमें संयुक्त सेना की पराजय होने से कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी सत्ता मिली। कंपनी शासन का विकास। अंग्रेज़ सर, सरकार के नियामक कानून पारित किया। उस कानून के अनुसार बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल बनाकर कंपनी के व्यापारी तथा राजनीतिक हितों तथा प्रवृत्तियों को उसकी सीधा अंकुश में रखा गया, उसके नियंत्रण में रखा गया और उसके अंतर्गत मुंबई मद्रास के गवर्नर को उनकी कौशल को रखा गया। इस तरह से वारेन हेस्टिंग्स भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बना।
उसके समय में मराठों के साथ गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग प्रथम मराठा युद्ध और मैसूर के हैदर अली के साथ द्वितीय मैसूर युद्ध हुआ। इन दो सत्ताओं के एक साथ सामना करने से ईस्ट इंडिया कंपनी की क्या हो गई, उनके लिए कठिनाइयाँ बढ़ गई। वारेन हेस्टिंग्स के बाद गवर्नर जनरल के रूप में कॉर्नवालिस आया। उसके समय में मैसूर का वाघ के रूप में प्रख्यात टीपू सुल्तान के साथ तीसरा मैसूर युद्ध हुआ। टीपू सुल्तान को हराने के लिए कंपनी ने मराठा और निजाम की सहायता ली। तीनों की सम्मिलित सेना से टीपू सुल्तान की हार हुई। उसे संधि स्वीकार करनी पड़ी। कॉर्नवालिस के बाद sir John Shore governor general बना। उसके द्वारा अपनाई गई तटस्थता की नीति के कारण ईस्ट इंडिया कंपनी की प्रतिष्ठा एक तरफ़ घटी तो दूसरी तरफ़ मराठे अधिक शक्तिशाली बनते गए। इससे जॉन शोर के बाद आने वाले गवर्नर जनरल वेलेस्ली के सिर पर कंपनी को भारत में सर्वोपरि सर्वोपरि बनाने का उत्तरदायित्व आया। इसके लिए वेलेस्ली ने सहायक संधि योजना लागू की। सहायक संधि योजना की शर्तें और स्वीकार करने वाले राज्य निम्नलिखित हैं, जिसमें है निजाम, मैसूर, अवध, गायकवाड़, सिंधिया, भोसले, होलकर। यह योजना एक मीठे जहर के समान थी। इस योजना को लागू करके वेलेस्ली ने बहुत से प्रदेशों को ईस्ट इंडिया कंपनी में शामिल कर दिया। गवर्नर जनरल वेलेस्ली ने टीपू को सहायक संधि योजना स्वीकार करने के लिए कहा, किंतु उसने उसे अस्वीकार कर दिया। योजना को स्वीकार करने से मना किए जाने पर कंपनी ने निजाम के साथ मिलकर मैसूर पर ईस्वी सन सत्रह सौ निन्यानवे में आक्रमण किया। वापस से युद्ध होने लगा। इस चौथे मैसूर युद्ध में अंग्रेजों के साथ लड़ते हुए टीपू की मृत्यु हुई, वो मारा गया। वेस्ली के पश्चात भारत में गवर्नर जनरल के रूप में हेस्टिंग आया। उसने नेपाल के साथ युद्ध करके गुरखों को सेना में शामिल किया।
पिंडारों के साथ युद्ध करके उन्हें अंकुश में लिया। तीसरा मराठा युद्ध करके कंपनी को सर्वोपरिता स्थापित की, सर्वोपरि हो गई। विलियम बेंटिंक भारत में पहले के गवर्नर जनरलों की तुलना में उदार गवर्नर जनरल के रूप में जाने जाते हैं। वो क्या थे? उदारवादी थे। पहले से गवर्नर जनरलों द्वारा अपनाई गई साम्राज्यवादी नीति से राज्यों में जो असंतोष पैदा हुआ था, उसे असंतोष से एकता न खड़ी हो जाए, इसके लिए उसने उदारतापूर्ण कार्य किए। भारत के गवर्नर जनरल के रूप में 1848 में डलहौजी आया। वह उग्र साम्राज्यवादी मानसिकता वाला था। उसने साम्राज्यवादी नीति के पोषण और कंपनी के राज्य विस्तार में वृद्धि के लिए जीत, जब्ती और हड़प नीति अपनाई। डलहौजी की हड़प नीति आप लोग पाठ में देख सकते हैं किस तरह से उसकी हड़प नीति थी। डलहौजी साम्राज्यवादी होने के साथ ही सुधारवादी भी था। उसने बहुत सारे सुधार भी करवाए। उस, उसके समय में भारत में प्रथम रेलवे मुंबई थाना ईस्वी सन अठारह सौ तिरपन में हुई। उसने क्या किया? भारत में सर्वप्रथम रेलवे की शुरुआत की, जो थी मुंबई से थाना के बीच में ईस्वी सन अठारह सौ तिरपन में। भारत इंग्लैंड तार व्यवहार सार्वजनिक निर्माण कार्य विभाग की स्थापना भी की। अंग्रेजी शिक्षा की व्यवस्था आदि की शुरुआत भी की। विधवा पुनर्विवाह और बाल विवाह प्रतिबंधक कानून उसके समय में पारित किए। सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी के युद्ध से शुरू करके सौ वर्ष के समय में कंपनी की सत्ता और साम्राज्य दोनों में क्या हुआ? वृद्धि हो गई। परंतु ऐसा करने से भारत के राज्यों के असंतोष का सामना उन्हें करना पड़ा। वो उनको सहयोग नहीं कर रहे थे। उस असंतोष के परिणाम स्वरूप अठारह सौ सत्तावन में भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ। कंपनी शासन का आर्थिक प्रभाव।
जब हम कंपनी शासन का विवरण तैयार करते हैं, तब ख्याल आता है कि भारत देश जो सदियों से विश्व के देशों में आर्थिक रूप से गौरवपूर्ण स्थान रखता था, वो कंपनी शासन के सौ वर्षों के शासन काल में इंग्लैंड के लिए कच्चा माल पैदा करने वाला और कारखानों में तैयार माल के लिए बाजार की आवश्यकता पूरा करने वाला देश बना दिया गया है। बंगाल 1708 से 1756 तक कच्चा रेशम, चीनी, सन तथा मलमल का निर्यात करता था, परंतु द्विमुखी शासन पद्धति के बाद बंगाल की आर्थिक चमक धुंधली पड़ गई। उसकी आर्थिक परिस्थिति क्या हो गई? कमजोर पड़ गई। कंपनी की अन्यायपूर्ण महसूल नीति के कारण भारत के किसान बेहाल और कर्जदार बने। अंग्रेज सरकार ने इंग्लैंड के उद्योगों को विकसित करने के लिए भारत के कपड़ा उद्योग को अन्यायपूर्ण आयात कर लगाया। भारत के उद्योग धंधों को कुचल डालने के लिए विविध अनुचित तौर तरीके अपनाए, जिससे भारत की उद्योग धंधों क्या हो गए? बर्बाद हो गए। भारत के कारीगर गरीब और बेरोजगार बने। कंपनी के व्यापारी नीति व्यापार करके बंगाल के कारीगरों ने थोड़े समय में निर्धारित मात्रा में कपड़े बुनकर तैयार करने का कंट्रैक्ट लिखा लेते और यदि कारीगर इनकार करे तो उसे कोड़े मारने या जेल की सजा दी जाती। कंपनी के आगमन से पहले भारत के गाँव स्वावलंबी और समृद्ध थे। वे अंग्रेजों के शासन के कारण गरीब और पराधीन बन गए। ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल में भारत में मुंबई थाना के बीच प्रथम रेलवे एवं इंग्लैंड भारत के बीच स्टीमर सेवा की शुरुआत हुई और मुंबई, मद्रास, कोलकाता जैसे बड़े बंदरगाहों का विकास भी हुआ। कंपनी शासन का सामाजिक प्रभाव, उसका समाज पर क्या प्रभाव पड़ा? ब्रिटिश शासन के दौरान समाचार पत्रों के विकास से भारतीय लोगों में विचार वाणी की भावना विकसित हुई। उस समय में भारतीय समाज में कुल कुछ प्रदेशों में कुरीतियाँ देखने को मिलती थी, जिसमें सती प्रथा, दूध पीती करने का रिवाज भी था, बाल विवाह आदि मुख्य थे।
अंग्रेज़ों के संपर्क से राजा राममोहन राय, दुर्गाराम मेहता, बहरामजी मलबारी आदि ने इस कुप्रथाओं को दूर करने के लिए कानून बनवाए। भारत में प्रशासनिक ढांचे का अंग्रेजीकरण होने से अंग्रेज़ी जानने वालों लोगों की ज़रूरत पड़ी। परिणाम स्वरूप मेकाले के प्रयासों से भारत में अंग्रेज़ी शिक्षा देने की शुरुआत हुई। अंग्रेज़ी शिक्षा के कारण भारत में अंग्रेज़ी जानने वाला वर्ग तैयार हुआ। समय बीतने पर उसने सुधारवादी मांगे करके सुधार की प्रक्रिया को गति दी। इस तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी भारत की समृद्धि और व्यापार से आकर्षित होकर भारत आई। भारत में कंपनी शासन के परिणाम स्वरूप राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक क्षेत्र पर अच्छे बुरे प्रभाव पड़े। कंपनी ने भारत का भोग लेकर इंग्लैंड को समृद्धि करके नीति अपनाई और भारत में अपने लाभ के लिए जिस व्यवस्था में उपनिवेशक सुधार किए, उनसे भारत को परोक्ष रूप से लाभ भी हुआ।